क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण। आचार्य चंदन शांडिल्य जी से क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण। आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर। गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।
नमस्कार दर्शकों, मैं पंडित चंदन सांडिल प्रतिदिन की तरह एक बार फिर से आप सभी दर्शकों का kundli darshan के आज के राशिफल विशेषांक कार्यक्रम में स्वागत करते हैं। और आज इस कार्यक्रम में बात करेंगे 5 जून 2018 के राशि फल के बारे में। जी हाँ, इस कार्यक्रम में जानेंगे कि कैसा गुजरेगा आपका आज का मंगलवार का दिन। क्या कहते हैं सितारे आपकी राशि को लेकर, क्या है ग्रहों और नक्षत्रों के इशारे, क्या कुछ हो सकता है आज के दिन आपके साथ, जीवन साथी या मित्रों से बनेगी आपकी बात, या फिर सारा दिन आपसी कलह क्लेश में बह जाएंगे आपके जज्बात। नौकरी व्यापार में कैसे करें आज उचित समय की पहचान, मुनाफे से होगी दिन की शुरुआत या फिर हो जाएगा कोई बहुत बड़ा नुकसान। मेष राशि से लेकर मीन राशि वालों को आज क्या हो सकती है समस्या और क्या हो इसका उचित राशि अनुसार घरेलू समाधान, इन्हीं बातों पर करेंगे आज चर्चा। आइए सबसे पहले शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। आज विक्रम संवत 2075 ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष षष्ठी तिथि वैधृति योग धनिष्ठा नक्षत्र और मंगलवार का दिन है। आज के दिन राहु काल दोपहर के 3 बजे से शाम के चार बजकर तीस मिनट तक रहने वाला है। और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार राहु काल में किसी भी प्रकार के शुभ या मांगलिक कार्य या नया कार्य नहीं करना चाहिए। तो आइए अब शुरुआत करते हैं सबसे पहले मेष राशि से। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी जरूरी सूचना, जिन दर्शकों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पाए वो वीडियो के नीचे देखें, लाल कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ जो आपको दिख रहा है वो उस, उस बटन पे क्लिक करें। उस पे क्लिक करते ही आपको बगल में घंटी के आकार का एक नोटिफिकेशन का बेल आइकॉन दिख जाएगा, उसे भी क्लिक कर दें, जिससे आपको इस चैनल पर अपलोड होने वाली किसी भी वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको प्राप्त हो जाए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मेष राशि।
मेष राशि वाले, आज का दिन आपका बहुत ही उत्तम रहने वाला है। आज चंद्रमा आपके राशि से ग्यारहवें भाव में गोचर करेंगे। आज के दिन आपके किए हुए प्रयासों में आपको सफलता दिलाने वाला दिन रहने वाला है। पिछले समय में भी किए हुए कार्यों से आज आपको लाभ प्राप्त होगा। कामकाज के मोर्चे पर आज आपकी स्थिति बहुत ही अच्छा रहने वाली है। आपके कार्यों में आज कुछ नयापन भी आप ला सकते हैं, जिसका आपको लाभ भी होने वाला है। आज के दिन ऑफिस के काम से किसी जरूरी मीटिंग में भी आप शामिल हो सकते हैं, जहां लोग आपके विचारों से प्रभावित होंगे तथा इसके साथ ही आपके कंपनी को भी मुनाफा हो सकता है। परिणाम स्वरूप आज आपके पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होने के संकेत साफ-साफ दिख रहे हैं। आज के दिन आपका कोई भी व्यापारिक फैसला आपके पक्ष में रहने वाला है। पारिवारिक माहौल भी खुशनुमा बना रहेगा। इस राशि के छात्रों को आज शिक्षा अध्ययन में सफलता मिलने के योग नजर आ रहे हैं। प्रेम प्रसंग के ख्याल से आज का दिन अच्छा रहने वाला है। इस राशि के शादीशुदा लोगों के लिए आज का दिन बहुत ही मधुर रहेगा। आप अपने जीवन साथी के साथ जीवन के कुछ बेहतर पल को आज महसूस कर पाएंगे। आज के दिन उपाय में हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाना बहुत ही ज्यादा शुभ रहेगा और महिलाएं हनुमान जी को नारियल भी चढ़ा सकती हैं। अब आइए बात करते हैं अगली राशि वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले, आज का दिन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। आज के दिन चंद्रमा आपकी राशि से दसवें भाव कर्म भाव में गोचर कर रहे हैं। आज आप अपने ऊपर अधिक ध्यान देने वाले हैं। अपने द्वारा लिए गए निर्णयों पर पुनर्विचार भी कर सकते हैं। पुराने दिनों की कुछ खट्टी मीठी बातों को भी आप आज के दिन याद कर सकते हैं और इससे आप अधिक रोमांचित भी होने वाले हैं। आर्थिक स्थिति में सुधार होने के संकेत दिख रहे हैं। आपके कहीं रुके हुए पैसे, अटके हुए पैसे आज निकल सकते हैं, प्राप्त हो सकते हैं। मकान तथा वसीयत संबंधी कार्यों में आज आपको लाभ प्राप्त होगा। किसी धार्मिक स्थल के यात्रा पर भी जाने का कुछ योग बन रहा है। नौकरी में आपके पद प्रभाव में आज वृद्धि होने के संकेत दिख रहे हैं तथा रुके हुए कोई सरकारी कार्य भी यदि है तो आज वो पूरा हो जाएगा। आज के दिन आपके सुख साधनों में वृद्धि होने के आसार नजर आ रहे हैं।
आपके माताजी के स्वास्थ्य में भी सुधार हो सकता है और उनका पूरा स्नेह भी आपको प्राप्त होने वाला है। प्रेम संबंधों में कुछ टकराव की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, परंतु धीरे-धीरे सब कुछ सामान्य हो जाएगा। जीवन साथी के साथ भी आपको बात करते समय अपने गुस्से पर नियंत्रण करना होगा। आज के दिन उपाय में श्री सुंदर कांड का पाठ करना आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले, आज का दिन आपके लिए बहुत भाग्यशाली रहने वाला है। पिछले कुछ दिनों से चली आ रही समस्याओं से आपको छुटकारा मिल सकता है। आज के दिन चंद्रमा आपके भाग्य स्थान में रहने वाले हैं। आज के दिन अगर आप खुद पर भरोसा रखते हैं तो आपके काम पूरा होने में आसानी होगी। कार्य व्यापार में चीजें आज कुछ हद तक आपके पक्ष में रहने वाले हैं। आज का परिणाम आपके लिए संतोषजनक रहेगा। कामकाज में भाग्य का साथ मिलने से तरक्की के कुछ नए अवसर भी आपको प्राप्त होंगे। इस राशि के जो लोग शेयर बाजार से संबंधित कोई कार्य करते हैं या कोई निवेश करते हैं, उन्हें कोई बहुत बड़ी कामयाबी मिल सकती है और इससे आपको धन लाभ भी होने वाला है। इस राशि के छात्रों के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। किसी जरूरी सवाल को सोल्व करने में आपके शिक्षक या फिर आपके अपने घर में ही किसी बड़े सदस्य की मदद से आपको जवाब मिल जाएगा। प्रेमी जोड़े आज के दिन एक साथ किसी धार्मिक स्थान या मंदिर में भी जा सकते हैं और अपने रिश्तों में प्यार की मधुरता बनाए रखने का प्रार्थना भी कर सकते हैं। इस राशि के दाम्पत्य लोगों का भी आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी के सहयोग से घर का कोई जरूरी काम पूरा हो जाएगा। आज के दिन उपाय में हनुमान जी के मंदिर में जाकर उनका दर्शन करना आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कर्क राशि। कर्क राशि वाले, आज का दिन आपको विशेष सावधान रहने की जरूरत है। आज चंद्रमा आपके राशि से अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं। आपको आज कुछ कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ सकता है। आज के दिन आपका काम समय पर पूरा नहीं होगा और इसके साथ ही आज आप जैसा परिणाम मिलने की उम्मीद पाले बैठे हैं उसमें भी कुछ कमी जरूर आएगी। आज के दिन आप खुद को असहज भी महसूस कर सकते हैं।
इस राशि के जो लोग अदालती चक्कर काट रहे हैं, आज उनको कुछ कठिनाई हो सकती है। आपको अपने लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करने में भी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य के प्रति भी ध्यान देने की जरूरत है और इसके साथ ही आज वाहन चलाते समय ट्रैफिक नियमों का पालन जरूर करें, नहीं तो आपके साथ कोई दुर्घटना या आपका चालान भी कट सकता है, जिसके कारण आपको जुर्माना भी भरना पड़ेगा। इसलिए इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए आज सुबह-सुबह की सैर करना और अपनी सोच को सकारात्मक बनाए रखना ही आपके लिए लाभप्रद रहने वाला है। अगर आप अपने आप को सकारात्मक सोच से किसी काम को करते हैं तो परिणाम फिर आपके बेहतर हो सकते हैं। आज के दिन आप विशेष रूप से इन सभी समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए बजरंग बाण का पाठ जरूर करें और पीपल के वृक्ष में जल अर्पित करना ना भूलें। यह आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि सिंह राशि। सिंह राशि वाले आज का दिन आपके लिए बहुत शानदार रहने वाला है। आज के दिन चंद्रमा आपके राशि से सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं। पिछले दो दिनों से चली आ रही परेशानियों से आपको निजात मिलने वाली है। कामकाज की स्थिति में बहुत सुधार होने के योग बन रहे हैं। आज के दिन परिणाम खुद पे खुद मिलता हुआ आपको नजर आएगा। आर्थिक दृष्टिकोण से स्थिति पहले से बेहतर होगी और इसके साथ ही आपके आत्मविश्वास और आकर्षण में भी वृद्धि होने के योग बन रहे हैं। इस राशि के व्यापारियों को भी आज कोई बड़ा मुनाफा हो सकता है, लेकिन आज के दिन किसी भी प्रकार के नए आर्थिक निवेश को सोच समझ कर ही करें। घर परिवार में वातावरण आपके अनुकूल रहने वाला है। इस राशि के शादीशुदा लोगों के जीवन में आज रिश्तों में मधुरता बनी रहेगी और आप दोनों के बीच में पिछले दिनों हुई कुछ गलतफहमियां के कारण जो बीच में रिश्तों में खटास आई है वो आज खत्म हो जाएगी। आज के दिन आप बहुत रोमांटिक मूड में भी रहने वाले हैं और इसके साथ ही आपको भौतिक सुखों की भी प्राप्ति जरूर होगी। आज के दिन उपाय में सात मसूर के दाल का दान करना आपके लिए शुभ रहेगा, लेकिन ये दान आपको किसी मंदिर में या बहते हुए जल में प्रवाहित करके करना है, क्योंकि किसी गरीब व्यक्ति को अगर आप दान करते हैं तो कम से कम इतना दान जरूर करें जिससे उनके घर में एक टाइम का दाल जरूर बन जाए।
अब आइए बात करते हैं अगली राशि कन्या राशि। कन्या राशि वाले आज का दिन आपके लिए मिला जुला परिणाम दे सकता है। आज चंद्रमा आपकी राशि से छठे भाव में गोचर करेंगे। आज आपको किसी से भी बेकार के बहस में नहीं पड़ना चाहिए, नहीं तो कोई वाद विवाद भी हो सकता है। अपने मन में नकारात्मक ख्यालों को न आने दें। आज हो सके तो आप योग या ध्यान का सहारा जरूर लें, इससे आपका मन शांत होगा और फिर आप सही दिशा में सोच पाने में समर्थ रहेंगे। आज के दिन आप किसी को भी उधार देने से भी बचें। किसी भी प्रकार के आर्थिक निवेश को भी सोच समझ कर ही करें और अपने स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें। इस राशि के जो लोग बेरोजगार हैं उन्हें जॉब के कुछ बेहतर अवसर भी आज मिल सकते हैं। सरकारी नौकरी भी लग सकती है। आज के दिन कुछ लोगों का धर्म कर्म में भी रुचि इस राशि के लोगों को बढ़ सकती है। माता-पिता के साथ किसी धार्मिक स्थल की यात्रा पर या किसी मंदिर पर भी आप आज जा सकते हैं। संतान पक्ष की ओर से आपको कोई बहुत बड़ी खुशखबरी भी मिल सकती है, जिससे आप खुशी से फूले नहीं समाएंगे। आज के दिन उपाय में पीपल के पत्ते पर भगवान श्री राम का नाम लिखकर नदी में प्रवाहित करें। इससे आपको विशेष रूप से धन लाभ भी जरूर होगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि तुला राशि। तुला राशि वाले आज का दिन आपके लिए बेहतरीन रहने वाला है। आज के दिन चंद्रमा आपकी राशि से पंचम भाव में गोचर करेंगे। कार्य क्षेत्र में कुछ परेशानी आने के बाद भी परिणाम आपके पक्ष में रहने वाला है। इस राशि के जो लोग किसी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं या किसी कंपटीशन को देने के लिए जा रहे हैं, उनको आज सफलता मिल सकता है। आज के दिन जो लोग किसी बैंकिंग या पोस्ट ऑफिस या शेयर स्टॉक के क्षेत्र से जुड़े हैं, उनको आज कोई धन लाभ या प्रमोशन होने का योग बन रहा है। आज सबको साथ लेकर चलने का दिन है। पुराने मतभेदों को भुलाकर आज आपको ही दोस्ती का हाथ आगे बढ़ाना होगा। प्रेमी जोड़ों के लिए आज का दिन रिश्तों में मिठास लाने वाला रहेगा। आज पार्टनर को कोई गिफ्ट भी आप दे सकते हैं।
आज के दिन माता के स्वास्थ्य में पहले से चल रही दिक्कतों का अंत हो। आज के दिन एक बात का विशेष रूप से ख्याल रखें, पीठ पीछे किसी भी व्यक्ति का बुराई ना करें। उपाय में आज जरूरतमंद व्यक्ति को गेहूं का दान करना आपके लिए शुभ रहेगा। इससे आपको और भी ज्यादा तरक्की मिलने वाली है। अब आइए बात करते हैं अगली राशि वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले आज का दिन आपके लिए भी बहुत अच्छा रहने वाला है। आज के दिन चंद्रमा आपकी राशि से चतुर्थ भाव में गोचर कर रहे हैं। आज जो भी काम शुरू करेंगे उसमें तरक्की आपको जरूर मिलेगी। आज आप अपनी सूझबूझ से सभी व्यवसायिक समस्याओं का समाधान कर लेंगे। आज आपको काम करने के स्टाइल में थोड़ा बहुत बदलाव करने की जरूरत है। इससे आपका काम और भी निखर कर सामने आएगा। आज कोई दोस्त आपसे उधार मांग सकता है। उधार देने से पहले सोच विचार जरूर करें। आज घर वालों के साथ शाम के समय कहीं घूमने जाने का प्लान भी बना सकते हैं। पारिवारिक माहौल बहुत ज्यादा खुशनुमा रहेगा। आज आपको किसी ऐसे व्यक्ति से भी मदद मिल सकता है जिसका आपने उम्मीद नहीं कर रखा हो। प्रेमी जोड़ों को कुछ समस्या आ सकती है। आज के दिन उपाय में किसी विकलांग व्यक्ति को भोजन कराना आपके लिए शुभ रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि धनु राशि। धनु राशि वाले आज का दिन आपके लिए भी बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आज चंद्रमा आपकी राशि से तृतीय भाव में गोचर करेंगे। आज के दिन आप किसी भी बात को लेकर थोड़ा जिद्दी हो सकते हैं, स्वभाव में जिद्दीपन आ सकता है, पर ध्यान रहे कि ये जिद्दीपन आपके आपसी रिश्तों के लिए अच्छा नहीं है। वैसे आज के दिन कार्य क्षेत्र में आप अपने काम को पूरा करने के लिए भी किसी भी हद तक जा सकते हैं और अपने काम को पूरा करके ही आज आप मानने वाले हैं, ऐसा सोचकर ही आप काम शुरू करेंगे। पर यहां पर भी आपको एक बात का ध्यान जरूर रखना चाहिए कि अगर समस्या अधिक बड़ी हो तो उसे पूरा करने में किसी मित्र या सहयोगियों का सलाह लेना आपको बहुत ज्यादा फायदेमंद रहने वाला है। इस राशि के कुछ लोगों का आज का दिन बच्चों के साथ भी बीतने वाला है। बच्चों के साथ किसी एडवेंचर पर जाने का प्लान बन सकता है। इस राशि के छात्र समर वेकेशन में कोई एक्टिविटी क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं।
आज किसी सगे संबंधी से कुछ वैचारिक मतभेद भी आपके हो सकते हैं, इसलिए जरूरी है आपको अपने वाणी पर संयम बनाए रखना चाहिए। आज आपका दाम्पत्य जीवन खुशियों से भरा रहेगा। पार्टनर के साथ कहीं ठंडी जगह पर घूमने जाने का अवसर भी आपको मिल सकता है। आज के दिन सुबह 5 बार हनुमान चालीसा का पाठ करना आपके लिए अत्यंत शुभ रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि मकर राशि। मकर राशि वाले, आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज के दिन चंद्रमा आपकी राशि से दूसरे भाव में गोचर करेंगे। आर्थिक दृष्टिकोण से आपके पास पैसा तो आएगा जरूर, लेकिन आप घर के कुछ जरूरत के सामानों की खरीदारी पर धन का कुछ विशेष खर्च भी करने वाले हैं। आज के दिन घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी। आज आप चिंताओं से मुक्त रहेंगे। सभी दुखों का समाधान होने वाला है। उच्च शिक्षा ग्रहण कर रहे छात्रों को आज राजनीति में जाने का अवसर भी मिल सकता है। बड़े स्तर पर लोग आपसे जुड़ना चाहेंगे। आज कार्य क्षेत्र में भी आपका प्रशंसा होने वाला है। आपके सीनियर का सहयोग आज आपको प्राप्त होगा। प्रेम संबंध में मधुरता बनाए रखने के लिए आज के दिन आपको अपने तरफ से कुछ अधिक प्रयास करना होगा। किसी मंदिर के बाहर लोगों को भोजन कराएं, इससे आपके प्रगति के रास्ते खुलते हुए नजर आएंगे। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले, आज का दिन आपके लिए बहुत ही उत्तम है। आज के दिन चंद्रमा आपके राशि में ही गोचर करेंगे। आज खुद की क्षमता को पहचान कर ही आगे बढ़ने की जरूरत है। इससे आप अपने क्षेत्र में बेहतर तरक्की कर पाएंगे। नौकरी पेशा लोगों को कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, पर आप अपने विवेकपूर्ण तरीकों से इन बाधाओं को दूर कर लेंगे। इस राशि के व्यापारियों के लिए आज का दिन व्यापार में तरक्की दिलाने वाला रहने वाला है। उन्नति के कुछ आसार नजर आ रहे हैं। आज ननिहाल पक्ष से घर में कोई मेहमान भी आ सकता है। शाम के समय घर वालों के साथ कहीं घूमने के लिए जा सकते हैं। इस राशि के कुछ पुरुषों को आज उनके किसी महिला मित्र से शादी का प्रस्ताव भी मिल सकता है। आज के दिन आपकी सभी जरूरतों का पूरा करने वाला दिन रहने वाला है। आज किसी को उधार दिया हुआ पैसा भी आपको वापस मिल जाएगा। आज के दिन उपाय में शिवलिंग पर दूध मिश्रित जल से अभिषेक करना आपके लिए अत्यंत शुभ रहेगा।
अब आइए बात करते हैं काल पुरुष की अंतिम राशि मीन राशि। मीन राशि वाले आज का दिन आपको मिश्रित परिणाम मिल सकता है। आज चंद्रमा आपके राशि से बारहवें भाव में गोचर करेंगे। कामकाज एवं नौकरी में किसी प्रकार का दबाव का भी सामना आपको करना पड़ सकता है। आज के दिन कोई आपको नीचा दिखाने का भी प्रयास करेगा। आज आपका दिन संघर्षों से भरा रहेगा। आज किसी परिश्रम के अनुरूप फल पाने में आपको कुछ वक्त अधिक लग सकता है। बचे हुए कामों का निपटारा करने के लिए आज का दिन अच्छा है। इससे आप पर अचानक आने वाला दबाव कम हो जाएगा। आज किसी पर तुरंत भरोसा न करें, इससे आपको नुकसान होगा। और किसी को भी अपनी व्यक्तिगत बातें ना बताएं। आज आपका स्वास्थ्य भी कुछ नर्म रह सकता है। शाम के समय शॉपिंग पर जाने का प्लान भी बना सकते हैं, पर सामान को खरीदते समय अपने बजट का ध्यान जरूर रखें। फिजूल खर्ची का भी कुछ योग आपके लिए बन रहा है। आज के दिन उपाय में हनुमान जी को लड्डू का भोग लगाएं तथा संकट मोचन स्त्रोत का पाठ करना आपके लिए बहुत लाभप्रद सिद्ध होगा। तो दर्शकों, आपने देखा क्या कहता है आपका आज का राशिफल, कैसा गुजरेगा आपका आज का मंगलवार का दिन। इसी प्रकार से ज्योतिष एवं धर्म से जुड़े अनेक महत्वपूर्ण रहस्यपूर्ण बातों की जानकारी प्राप्त करने के लिए जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो के नीचे देखें लाल कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें। उसके बगल में आपको घंटे के आकार का बेल आइकॉन भी दिख रहा होगा, उसे भी क्लिक कर दें, जिससे आपको इस चैनल पर अपलोड होने वाली किसी भी वीडियो की जानकारी सबसे पहले प्राप्त हो जाए नोटिफिकेशन के रूप में। फिर मुलाकात होगी आप सभी दर्शकों से अगले कार्यक्रम में। तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे।
क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।